वाई हो जो इन्जनुनमे साब आ जारी थी वो होती इसकी timing-adjusted की और यह जो है यह UM Commando Classic में Super Splendor का बिल्कुल fix आ रहा है तो आप हीरो का Super Splendor का originlar यह डाल सकते हो तो इसको ालते हैं देखते हैं वाजबंद होती है नहीं होती ठीक है उसके लिए आपको क्या करना है यह जो सेल्प है यह क्होलना है पहले इसमीं यहां पर दो बॉल्ट घ्राने है और सेल्प फोड़ी सी चोट मारूं के पिछे करना है यह देख सकते हैं बिल्कुल फिट हो गया है अब क्यूंकि बात क्या थी कि वो यूएम में और इसमें थोड़ा सा फर्क होता है फर्क क्या बहुत सारा फर्क बैट रहा था जिसके विज़े से बोल्ट इसका हर पार नहीं हो रहा था उपपरवाले भी कर दो चाहे इसको ऐसे दोनों से भी कर दो इसके लिए थोड़ी सी हमें मेनत करनी पड़ रही है थोड़ा सा जुगाड बनवाना पड़ रहा है पर यह है कि अब यह हम एकदम समझ चुके हैं इसका आगे से हमें क्या करना क्या नहीं करना यह आप देख सकते हैं यह हो गया प्लैन क्योंकि इसके क्या थे बोल्ट आ रहे थे भार जिसकी वज़े से सेल्प में अड़र थे मैं आपको अभी जाकर डाल के दिखाऊंगा ना जब आपको समझ आ जाएगा ठीक है आद गर के दोनों सेम हो चुके हैं क्योंकि कुल मिला कि इसमें जो बोल्ट थे इलंग की वाले यह वाले बोल्ट यह इसमें अंदर जाने चाहिए थे जो पहले नह हमारे सेल्फ दुपारा से सटिंग तुरी प्रॉपर बैट घिए इनको अ दर कराती स सेल्फ यह अमारा अब करके देखते हैं स्टार्ट में बड़े वहिया कर रहे हैं बाइक को स्टार्ट बाइक हो चुकी है देखो यह रही पहले की तरह बिल्कुल साइलेंड जो भी अवाज थी सब बिल्कुल बंद हो चुकी है तो कुल मिला के जो अवाज आ रही थी अगर आप अगर आपकी पाइक में एक दम से ऐसी आवाज आती है तो आप उसमें सोच सकते हो कि उसका एडजेस्टर खराब हो गया है और उसमें कुछ खराब नहीं हुआ क्योंकि अगर आपके टेबिट वगेरा में अगर साउंड है तो वह अराम अराम से दीरे दीरे बढ़ेगी एक दम नहीं आएगी